कांडली में पति ने अपनी ही पत्नी की गला दबाकर हत्या करने का मामला सामने आया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार घर में आरोपी पति की पत्नी का शव सड़ते हुए हालात में मिला। पति ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। हालांकि पुलिस जांच में सामने आया कि पति ने 18 नवंबर को अपनी पत्नी की गला दबाकर हत्या की थी। पुलिस ने अपनी पत्नी की बेरहमी से हत्या करने वाले एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। घटना तालुका के कांडली गांव में घटित हुई है। घटना सिंधी रेलवे पुलिस में दर्ज कर ली गई थी।
आरोपी भरत लक्ष्मण पुसान के उम्र 55 वर्ष निवासी कांडली समुद्रपुर को 18 नवंबर को स्थानीय अपराध शाखा की एक टीम ने गिरफ्तार किया है। 2 नवंबर को 45 वर्षीय मंदा भारत पुसानके का शत विशत शव कांडली में उनके आवास पर पाया गया और इस घटना का मर्ग सिंधी पुलिस में दाखिल किया गया था। मौके पर जाकर शव का मुआयना किया तो हत्या की आशंका जताई गई। तब पुलिस निरीक्षक संजय गायकवाड़ के मार्गदर्शन में सदर घटना की समांतर जांच सह पुलिस निरीक्षक महेंद्र इंगले और पुलिस उप निरीक्षक सौरभ घरडे के मार्गदर्शन में पथक ने किया। 30 अक्टूबर 2021 को पत्नी मंदा और उनके पति भरत के बीच तीखी नोकझोंक हुई और इस घटना के बाद से उसका पति गांव में ही नहीं दिखा। इस संशय से वायफल बेड़ा पालोती केलझर से उसको खोजा जा रहा था। तब भारत पुसान के ए हरदोली आरवी खेत शिवार में रहने की जानकारी मिली। तब सतर्कता से पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उससे कौशल्यपूर्ण पूछताछ की तो आरोपी ने कबूल किया कि उसने पत्नी से झगड़े के बाद अपनी पत्नी का गला घोंटकर उसकी मौके पर ही हत्या कर दी। यह कार्रवाई सह पुलिस निरीक्षक महेंद्र इंगले, पुलिस उप निरीक्षक सौरभ घरडे, पुलिस हवलदार स्वप्निल भारद्वाज, यशवंत गोलहर, अनुप कावले, संगसेन कामले, विकास अफचट, राकेश अश्रानकर, अभिजीत वाघमारे और रितेश शर्मा ने की। हिंगनघाट से INBCN NEWS के लिए रवि यनौरकर की रिपोर्ट।